अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज़ तलबा, आज हम इस वीडियो में चैप्टर नंबर 14 Compound Interest मुरक्कब सूद की एक्सरसाइज नंबर 14.1 का दूसरा हिस्सा देखेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में मुरक्कब सूद निकालने के लिए कुल जर का ज़ाब्ता बताया गया था। उसी ज़ाब्ते की मदद से दूसरा तीसरा सवाल इस वीडियो में हल किया जाएगा। दूसरा सवाल इसका है, समीर राव ने एक इमदाद बाहमी अंजुमन से बारह फ़ीसदी फ़ी साल शरह से तीन साल के लिए बारह हज़ार पाँच सौ रुपये कर्ज़ लिए, तो उसे तीसरे साल के आखिर में मुरक्कब सूद के हिसाब से कुल कितने रुपये वापस करने होंगे? कुल कितने वापस करने होंगे यानी कि कुल जर मालूम करना है। अब यहाँ पर सवाल में दिया गया कि मुरक्कब सूद के हिसाब से, तो आपको मुरक्कब सूद का कुल जर निकालने का जाब्ता याद होना चाहिए। हल लिखेंगे। सवाल में असल जर कितना दिया गया? बारह हज़ार पाँच सौ। असल जर सवाल पढ़ करके सब चीज़ें पता कर लेनी होगी। बारह हज़ार पाँच सौ रुपये। शरह सूद जो दी गई है वो बारह फीसद दी गई है। आर कहते हैं इसको, बारह फीसद। और मुद्दत तीन साल दी गई है। मुद्दत यानी एन, नंबर ऑफ ईयर तीन साल। जब ये सवाल पढ़ करके हम समझ जाएंगे क्या क्या चीज़ दिया गया है और क्या मालूम करना है, कुल जर मालूम करना है। कुल जर यानी ए मालूम करना है। ए का जाब्ता हमको मालूम होना चाहिए। ए बराबर क्या होता है? पी जरब एक जमा आर बटे सौ की कुव्वत एन। एन कैपिटल में लिखिए या स्मॉल में लिखिए चलेगा। अब कीमत इसमें रख दी जाएगी, जो जो कीमत हमको मालूम है। पी की कीमत है बारह हज़ार पाँच सौ, कौस में एक जमा आर की जहाँ पर बारह फीसद है बटे सौ हो जाएगा की कुव्वत तीन। अब कौस के अंदर का हल करना आना चाहिए। बारह हज़ार पाँच सौ, सौ एक का सौ जमा बारह, एक सौ बारह हो जाएगा बटे सौ की कुव्वत तीन।
अब इसको तीन बार लिख दिया जाएगा, एक सौ बारह बटे सौ को बराबर हो जाएगा बारह हज़ार पाँच सौ जरब एक सौ बारह जरब एक सौ बारह जरब एक सौ बारह तीन बार बटे सौ का भी तीन बार जरब हो जाएगा, सौ जरब सौ जरब सौ। इस दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा। फिर पाँच के पहाड़े से कटता है, पाँच दूनी दस, पाँच पच्चे पच्चीस, पाँच के पहाड़े से कट जाएगा, पाँच दूनी दस और एक जीरो बच जाएगा। फिर पच्चीस के पहाड़े से कट जाएगा, पच्चीस एक का पच्चीस, पच्चीस चौक का सौ। चार के पहाड़े से एक कट जाएगा, चार एक का चार, चार तिया बारह और चार अट्ठे बत्तीस, चार दूनी आठ, तीन बच जाएगा और चार अट्ठे बत्तीस। फिर दो से काट देंगे, दो एक का दो, जीरो आ जाएगा और चौदह से काट देंगे, दो का दो, दो चौक का आठ, चौदह हो जाएगा। तो बराबर कितना बचेगा, एक सौ बारह जरब एक सौ बारह जरब चौदह बटे दस। ये हमने यहाँ जरब कर लिया है, कितना आ रहा है, जरब करने पर ये आता है सत्रह छप्पन, आप जरब कर लेना, देख लेना, और सोलह बटे दस। दस से जब तकसीम कर देंगे, एक अदद के बाद असर लग जाएगी सत्रह हज़ार पाँच सौ इकसठ आसरिया छः जीरो रुपये। ये क्या आएगा, कुल जर, यानी कि तीन साल के बाद जब कुल पैसा वापस किया जाएगा तो उनको समीर राव को सत्रह हज़ार पाँच सौ इकसठ आसरिया छः जीरो रुपये अदा करने होंगे, वापस करने होंगे। इसी तरह से इसका तीसरा सवाल है, सलाका ने दस सही एक बटे दो यानी साढ़े दस फीसदी फ़ी साल के शरह सूद से आठ हज़ार रुपये कर्ज लिए लेकर एक कारोबार शुरू किया। दो साल बाद कर्ज वापस करते वक्त मुरक्कब सूद के हिसाब से उसे कितना सूद अदा करना होगा। इसमें सूद पूछा गया है। सवाल को पढ़ करके जो चीज़ दी गई है उसको लिख लेंगे, सोल्यूशन लिखेंगे या हल लिखेंगे। क्या दिया गया है, शरह सूद दी गई है बारह साढ़े दस फीसद, शरह सूद यानी कि ये आर दिया गया है दस सही एक बटे दो। अब दस सही एक बटे दो को आप कितना समझते हैं? साढ़े दस। साढ़े दस लिखने का एक दूसरा तरीका होता है, दस असर या पाँच भी होता है, फीसदी हो जाएगा, या दस दूनी बीस, एक इक्कीस बटे दो, इक्कीस का आधा यानी साढ़े दस हो जाएगा। फिर असल जर कितना है? आठ हज़ार। असल जर यानी पी बराबर आठ हज़ार रुपये। फिर दो साल बाद, दो साल के लिए एन बराबर दो साल, क्या मालूम करना है? सूद मालूम करना है, मुरक्कब सूद मालूम करना है। सूद में मुरक्कब सूद मालूम करना है। यहाँ पर लिखा हुआ है मुरक्कब सूद के हिसाब से। मुरक्कब सूद के हिसाब से तो आपको पहले मुरक्कब सूद के हिसाब से कुल जर निकालना पड़ेगा, तो इसका आपको जाब्ता याद होना चाहिए। कुल जर का मुरक्कब सूद के हिसाब से क्या होता है? ए बराबर पी जरब एक जमा आर बटे सौ की कुव्वत एन। ये जाब्ता एकदम पक्का याद होना चाहिए, बाई हार्ट होना चाहिए, तब आपका सवाल हल हो जाएगा। अब इसमें जो कीमत दी गई है रख लेंगे। पी बराबर आठ हज़ार है, पी की जहाँ पर आठ हज़ार लिखेंगे, एक जमा आर की जहाँ पर दस असरिया पाँच बटे सौ और इसकी कुव्वत दो, ये बराबर हो जाएगा आठ हज़ार कौस में सौ एक का सौ जमा दस असरिया पाँच, एक सौ दस असरिया पाँच हो जाएगा बटे सौ की कुव्वत दो। इसको कुव्वत दो है तो इसको दो बार ज़रब कर लेंगे, क्या हो जाएगा? आठ हज़ार ज़रब एक सौ दस असरिया पाँच ज़रब एक सौ दस असरिया पाँच बटे दो बार सौ का ज़रब हो जाएगा, सौ ज़रब सौ। अब इसको सिंप्लीफाई कर देंगे, मुख्तसर कर देंगे, ये दो जीरो इससे और दो जीरो ये कट जाएगा आपका, एक जीरो इससे और एक जीरो इससे कट जाएगा, दो से दो चौका आठ, ये दो पच्चे दस, पाँच से कट जाएगा, पाँच एक का पाँच, पाँच दूनी दस, एक बचेगा, फिर दस हो जाएगा, पाँच दूनी दस आसरिया पाँच एक का पाँच, बाईस असरिया एक हो जाएगा। अब नीचे से सब खत्म हो गया, कट गया, कितना बच रहा है वो लिख लेंगे।
चार ज़रब एक सौ दस आसारिया पाँच ज़रब बाईस आसारिया एक, सबको ज़रब कर लेंगे, एक कुल जर आ जाएगा। अब यहाँ पर हम ज़रब कर लेते हैं। चार से अगर इसको ज़रब करते हैं, चार पच्चे बीस और जीरो की जहाँ पर दो आ जाएगा और चार एक का चार, चार एक का चार, यानी एक सौ दस को जब हम एक सौ दस अशरिया पाँच को चार से ज़रब करेंगे तो चार सौ बयालीस अशरिया जीरो हो जाएगा, यानी कि चार सौ बयालीस हो जाएगा। अब चार सौ बयालीस को बाईस अशरिया एक से ज़रब कर लेंगे। एक से ज़रब करेंगे तो चार सौ बयालीस आएगा। दो से ज़रब करेंगे तो इसके नीचे नहीं लिखेंगे, दो दूनी चार, दो चौका आठ, दो चौका आठ। फिर दो से ज़रब करेंगे तो दो दूनी चार और दो चौका आठ, दो चौका आठ, दो चार चार आठ और ये चार चार आठ आठ सोलह, आठ आठ सोलह एक सत्रह नौ। ये हासिल ज़रब कितना आ जाएगा? एक अदद के बाद असरे लग जाएगी नौ हज़ार सात सौ अड़सठ आसारिया दो रुपये। ये क्या आएगा? कुल जर आएगा, ये आ जाएगा। तो पूछा गया कि मुरक्कब सूद कितना आएगा, तो मुरक्कब सूद का जाब्ता क्या होता है? मुरक्कब सूद बराबर ए नफ़ी पी होता है, कुल जर नफ़ी असल जर। तो कुल जर कितना है? नौ हज़ार सात सौ अड़सठ आसारिया पाँच नफ़ी आठ हज़ार, ये बराबर हो जाएगा एक हज़ार सात सौ अड़सठ आसारिया पाँच रुपये। रुपये की अलामत भी लगा सकते हैं, ऊपर नीचे लिखकर भी नफ़ी कर सकते हैं या ऐसे भी नफ़ी कर सकते हैं। ये आंसर हो जाएगा एक हज़ार सात सौ अड़सठ रुपये। यहाँ पर मज़ीद मालूमात के लिए आपको सवाल में दिया गया है, सवाल की किताब में, कि सवाल तो नहीं उस पर है आपके कि सूद की शरह जो होती है शशमाही कैलकुलेट की जा सकती है या तिमाही कैलकुलेट की जा सकती है। तो आपको ये जानना होगा कि एक साल में कितनी शशमाही होती है, यानी कितने छः साल होते, छः महीने कितने होते हैं, छः छः महीने को शशमाही कहा जाता है। तो अगर शशमाही रहेगा तो साल बढ़ जाएगी, साल दो साल रहेगा तो चार उसमें शशमाही हो जाएगी, एक साल में दो शशमाही तो दो साल में चार शशमाही हो जाएगी, यानी आर बराबर चार हो जाएगा। तो उसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट आधा हो जाएगा। अगर पाँच फीसद रहेगा तो ढाई हो जाएगा, या दस फीसद रहेगा तो पाँच हो जाएगा। इसी तरह से तिमाही, तिमाही का मतलब तीन तीन महीना कितना होता है, चार तिमाही होती है, चार ती, तीन चौका बारह, तो एक साल में चार तिमाही होती है। तो आप अगर तिमाही कैलकुलेट करना होगा तो सूद की शरह जो, रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो चार हिस्सों में बढ़ जाएगा, साल बढ़ जाएगा, यानी कि तिमाही की तादाद यानी आर की यानी की तादाद बढ़ जाएगी और रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है उसको चार से तकसीम कर देंगे, वो कम हो जाएगा, तो उसको कीमत रख करके इसी जाब्ते में रखा जाएगा। बस ये है कि आपको शशमाही कितनी होती है, जब शशमाही में निकाला जाएगा तो आर डबल हो जाएगा और रेट ऑफ इंटरेस्ट आधा हो जाएगा, और जब तिमाही में कैलकुलेट किया जाएगा तो साल जो है यानी एन जो है चार से ज़रब हो जाएगा और रेट ऑफ इंटरेस्ट यानी आर जो है चार से तकसीम हो जाएगा। इस तरह से आपको सवाल करना रहेगा अगर कभी करना रहता है इजाफी सवाल के तौर पर। जज़ाकल्लाहु खैर।